हाय एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप सभी का Taramadhu ki Rasoi में बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस देख सकते हैं सुबह के छह उनचास, मतलब ऑलमोस्ट सात बज गए हैं। अभी अभी जस्ट पूजा की है, मंदिर होकर के आई हूँ और अपनी तैयारी में लग गई हूँ। एक्चुअली आज मुझे बनाने हैं पचास से साठ Teatime Cakes और लगभग डेढ़ सौ से दो सौ cupcakes. इसकी वैसे डिटेल जानकारी मैंने अपने दूसरे चैनल पर शेयर की है। तो आज मुझे ये इस तरीके के मोल्ड्स में फिफ्टी से सिक्सटी Teatime Cakes बनाने हैं दो सौ दो सौ ग्राम के, ठीक है। और बनाने हैं मुझे cupcakes ऑलमोस्ट टू हंड्रेड या डेढ़ सौ तो बनाने ही हैं, टू हंड्रेड हो जाए तो और भी अच्छी बात है। ये मैंने देखिए मोल्ड्स भी मंगा करके रख लिए हैं, बहुत अच्छे अच्छे कलर्स के मार्केट में आते हैं, ये देखिए। तो इनमें बनाने हैं, तो मैं बनाऊंगी चॉकलेट flavour, pineapple flavour और टूटी फ्रूटी flavour, क्योंकि यही तीन बेसिक से flavour हैं जो सभी को पसंद आते हैं। और Teatime Cakes में तो ये बनाऊंगी, और cupcakes में चॉकलेट flavour होगा विद फ्रॉस्टिंग और पाइनएप्पल flavour टूटी फ्रूटी के साथ होगा। तो ये बहुत सारा काम है फ्रेंड्स, सुबह हो चुकी है, ब्रेकफास्ट अभी बनाना है घर में, और कोई काम नहीं किया, सिर्फ बच्चों को स्कूल भेजा है और अभी बस स्टार्ट कर रही हूँ। मैं सोच रही हूँ कि अभी एक बार का रख देती हूँ, पहले Teatime Cakes बनाऊंगी फिर cupcakes बनाऊंगी। तो Teatime Cakes का एक बार का जो स्लॉट है वो रख देती हूँ, वो बेक होगा तब तक दूसरी तैयारी करूंगी। तो आज का पूरा दिन ही ऐसे जाएगा। सोचा तो था कि कल से शुरू करूंगी, बट कल था बेटी का बर्थडे और उसमें पूरा दिन जो है लग गया और रात में इतनी थक गई कि सो गई। और आज फास्ट भी है त्रयोदशी का। और चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले फ्रेंड्स मैं बनाऊंगी अपने वनीला flavour वाले टूटी फ्रूटी वाले Teatime Cakes. तो मैं 250 ग्राम्स के पर केक को बनाने वाली हूँ। तो उसके लिए मैंने देखिए यहाँ पर अपना क्रस्ट एंड क्रम का ये प्रीमिक्स लिया और ये 10 केजी का पैकेट है फ्रेंड्स। लास्ट में देखेंगे कितना लगा। तो सबसे पहले मैं एक बड़े से बर्तन में ना चार कप ये प्रीमिक्स ले रही हूँ। अभी मुझे मेजरमेंट का कोई अंदाजा नहीं है कि इसमें कितने बनेंगे, जस्ट आप ही के साथ मैं ये बना रही हूँ, तो आपको बताती भी जाऊंगी कि भाई कितने प्रीमिक्स में कितने मिले। तो 250 ml वाले कप से ना मैंने चार कप प्रीमिक्स लिया है और क्योंकि मार्केट वाला प्रीमिक्स है तो चार टेबल स्पून ही मैं ऑयल डालूंगी, मतलब जितना कप उतना ही टेबल स्पून ऑयल। तो अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पर flavour, तो हाफ से वन टीस्पून आप डाल दीजिएगा, अच्छा flavour आ जाता है। मेरे पास बेकर्स विला का ये flavour है तो काफ़ी अच्छा flavour देता है, लोकल ब्रांड का है तो थोड़ा ज़्यादा डालिएगा। अब देखिए यहाँ पर मैं पानी डाल करके इसका बनाऊंगी बैटर। तो थोड़ा ज़्यादा बैटर हम बना रहे हैं तो थोड़ी सी दिक्कत आती है आपको मिक्स करने में, तो अंदाजे से थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहिएगा। ऑलमोस्ट आपका तीन साढ़े तीन कप इसमें जाएगा पानी। और देखिए यहाँ मैं भी थोड़ा थोड़ा डर डर के ही डाल रही हूँ क्योंकि फर्स्ट टाइम में मुझे भी इतना एक्सपीरियंस नहीं है कि भाई इस प्रीमिक्स में कितनी चीज़ें लगेंगी। तो तीन कप पानी मेरा पूरा लगा है। और अब इसमें ना मैं दो से तीन ड्रॉप डालूंगी येलो जेल कलर के, सो दैट कलर बहुत अच्छा आएगा। आपके पास अगर वनीला flavour का वैसे तो कोई इमल्शन नहीं आता, पाइनएप्पल flavour का कोई इमल्शन हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर कलर्ड टूटी फ्रूटी डाल दी है, मेरे पास रेडी कलर की है।
और अच्छे से इन्हें भी मिक्स कर लेंगे। थोड़ा मुझे बैटर गाढ़ा लग रहा है तो तीन कप के ऊपर अब मैं ये थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ, लगभग वन फोर्थ कप के करीब। और इसे भी डाल करके अच्छा सा एक बैटर बना लेंगे, बिल्कुल सेम कंसिस्टेंसी का। ये देखिए, बैटर बिल्कुल रेडी हो गया है। अब फ्रेंड्स मैं इन्हें अपने ओटीजी में बेक करूँगी तो उसकी जो दो बेकिंग ट्रे होती हैं, एक बेकिंग ओवन ट्रे और एक नॉर्मल जो ट्रे होती है, दोनों ही मैंने ली है। और उन पर तीन तीन ये जो टी टाइम के मोल्ड्स आते हैं वो रखे हैं। अब देखते हैं इस बैटर में ये कितने भर पाते हैं। तो ऑलमोस्ट वन थर्ड ही आपको भरना है, आधा भी नहीं भरना है क्योंकि अच्छे से राइज होते हैं। तो अब मैं थोड़ा थोड़ा करके बराबर से सब में ही ये बैटर डाल रही हूँ। और फ्रेंड्स मेरे इस ओटीजी में दोनों ट्रे पे अगर मैं बेक करूँगी तो छह लगभग Teatime cake बन जाएँगे, बट बैटर के हिसाब से मेरे पाँच ही ये भरे हैं। तो अच्छा है, मुझे ये पच्चीस बनाने हैं तो पाँच पाँच के मल्टीपल्स में मैं इन्हें बना लूँगी, मतलब फाइव टाइम्स मुझे ये बेक करने होंगे। तो छह करूँगी तो लास्ट में दो या तीन मुझे अकेले करने पड़ेंगे, तो ये हिसाब भी ठीक है। पाँचों में मैंने ये बैटर अच्छे से डाल दिया है। तो अब बैटर को अच्छे से ना स्पैचुला से प्लेन कर देंगे सो दैट हर जगह चला जाए। आप टैप भी कर सकते हैं, बट मैं ऐसे ही स्पैचुला से कर रही हूँ। कोई एयर बबल होगा तो वो भी यहाँ से निकल जाएगा और ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा, फिर इसमें कोई भी एयर पॉकेट्स नहीं रहेंगे। थोड़ी सी टूटी फ्रूटी मैं ऊपर भी डाल रही हूँ गार्निशिंग करने के लिए, और इनको डालने के बाद अब आप टैप मत कीजिएगा, अदरवाइज ये नीचे चली जाएँगी। अब इन्हें बेक करने के लिए मैं अपने 25 लीटर इस अगारो के ओटीजी को यूज कर रही हूँ। और फ्रेंड्स ये मत समझिएगा ये छोटा है तो काम नहीं करेगा, आज मैं आपको दिखाती हूँ दोनों ही रैक्स पर इन्हें बेक करके। तो देखिए सबसे पहले मैंने दो जो Teatime cake है वो रखे हैं अपनी बेकिंग ट्रे पर, और ऊपर वाली जो रैक है उसमें फिट किया है, और ऐसे ही जो नीचे वाली ओवन ट्रे है उसको भी मैं फिट कर रही हूँ नीचे वाली में। ये देखिए प्रीहीट मैंने इसे पहले ही कर लिया था दस मिनट के लिए, और अब इन दोनों रैक्स को हम इसके अंदर बंद कर देंगे। टेम्परेचर यहाँ पर 180 रखेंगे। टाइमर यहाँ पर मैं दे रही हूँ 30 मिनट्स, क्योंकि ये पांच हमारे केक बेक होंगे। और जब तक वो केक बेक हो रहे हैं, देखिए मैंने बाकी के मोल्ड्स में भी ये बैटर डाल करके रेडी कर लिए हैं। और 30 मिनट के अंदर देखिए फ्रेंड्स मेरे ये जो Teatime cakes हैं वो बिल्कुल बढ़िया बन करके बेक हो गए हैं। ये देखिए एक एक करके बाहर निकाल लेते हैं, और ऐसे ही क्योंकि मैंने बैटर बना करके रखे हैं बाकियों को भी मैं इसमें डाल देती हूँ। और पांच बार में फ्रेंड्स मेरे ये 25 Teatime cakes जो है रेडी हो जाएंगे। तो आप छह भी बना सकते हैं, बट मेरा फाइव फाइव का हिसाब चल रहा है इसलिए मैं पाँच पाँच ही बना रही हूँ। और जब तक लास्ट शिफ्ट मेरी बेक हो रही थी मैंने स्टार्ट कर दिया है अपना चॉकलेट flavour वाले Teatime cakes को बनाना। तो इसके लिए भी मैं वही चार कप अपना चॉकलेट प्रीमिक्स ले रही हूँ। ये दावर्स का ट्रोपोलाइट वाला प्रीमिक्स है फ्रेंड्स, और इसका डिटेल वीडियो तो आप मेरे चैनल पर देख ही चुके हैं। और इसी के हिसाब से चार टेबल स्पून डाल देंगे इसमें ऑयल, और इसमें अच्छा सा टेस्ट आए तो मेरे पास यहाँ पर मोड कंपनी के ही चोको चिप्स हैं, वो भी मैं इनमें ऐड कर रही हूँ। अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे। और लीजिए हमारा चॉकलेट Teatime cake का बैटर भी रेडी है। अब इन्हें भी मोल्ड्स में डाल लेते हैं। तो मैं पाँच में ही डाल रही हूँ क्योंकि ये पाँच में ही अच्छे से इक्वली डिवाइड हो जाएगा। और जैसा मैंने बताया आपको वन थर्ड तक इसे भरना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऊपर आ जाएगा तो डोम शेप आ जाएगा, फिर इसको रैप करने में आपको दिक्कत आएगी।
तो पाँच बर्तनों में ये आराम से डिवाइड हो जाएगा और यही हिसाब मैं बाकी के Teatime Cakes में भी रखूंगी। पाँच पाँच की शिफ्ट्स में पच्चीस ये मैं बनाऊंगी। और इन्हें भी डाल करके ना स्पेचुला से हम थोड़ा सा फ्लैट कर देंगे सो that ये अच्छे से स्प्रेड हो जाए। आप चाहें तो टैप भी कर सकते हैं। ये देखिए एक एक करके सभी को कर देंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको अपना <laughs> टाइम पास नहीं करना है कि बस ऐसे ही डाला और डाल दिया, आपको एकदम स्मूथ से इनको प्लेन करना होगा। ऊपर से मैंने थोड़े से चोको चिप्स भी डाल दिए हैं सो that ये ऊपर से थोड़ा सा टेम्पटिंग लगे। बहुत काला काला लग रहा था तो मैंने थोड़ी सी कलरफुल टूटी फ्रूटी भी डाल दी है। ये देखिए, और अब इन्हें भी हम अपने ओटीजी में बेक करेंगे। फ्रेंड्स मैं लगातार इसमें काम कर रही हूँ तो अब मुझे बार बार प्रीहीट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ओटीजी पहले ही गर्म है। तो बस इन्हें अब मैं डायरेक्ट रखती जा रही हूँ और सेम वही टेम्परेचर 180 डिग्री पर 30 मिनट्स ऊपर की रॉड्स को ऑफ कर देना है अपने। और जब तक एक शिफ्ट मेरी बेक हो रही होती है तो मैं बाकी के बैटर को बना करके मोल्ड्स में डाल लेती हूँ सो that time थोड़ा सा बच जाए। तो फ्रेंड्स ये हमारे दिवाली मेले के लिए मैं बना रही हूँ। छोटी दीपावली को हमारा दिवाली मेला हुआ था, तो ये बस आज से एक दिन पहले की तैयारी है।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने सारे चॉकलेट के जो, अ, मोल्ड में बैटर डाल दिए हैं, वनीला वाले बन गए हैं और पांच इनके बन रहे हैं, बाकी के मैंने तैयार कर लिए हैं सो that एक बार ये वाला काम खत्म हो जाए। और अब मैं नीचे की थोड़ी सी क्लीनिंग कर लूंगी सो that फिर आगे cupcakes की प्रोसेस को आगे बढ़ा सकूं। तो इस तरीके से देखिए मेजरमेंट मैंने आपको बता ही दिया है। और मेरे तीन पैकेट्स जो हैं देखिए इसके चॉकलेट वाले लग गए हैं और पाँच के जी वाले प्रीमिक्स में इतना बचा है। आई होप ये मेरा cupcakes में पूरा हो जाएगा और लगा तो फिर मंगा लूंगी, वैसे हो जाना चाहिए। तो अभी पाँच पाँच की शिफ्ट्स में बेक करूंगी इनको, पांच रख दिए, पांच जैसे बाहर निकलेंगे फिर पांच रखूंगी। वो मैंने इसलिए मेजरमेंट ऐसे रखा क्योंकि मुझे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव ये बनाने थे सो that fifty मेरे कंप्लीट हो जाए। तो बीच बीच में अब ये बेक होते रहेंगे, मैं अपने बाकी के काम करती रहूंगी। नीचे से पूरी क्लीनिंग कर दी है सो that ये अब ऊपर टेबल पर आ जाए। अब ओटीजी में एक एक करके फ्रेंड्स बेक करना है, वो मैं आपको, अ, आगे जाके दिखाती हूँ स्क्रीन पर।
तो इस तरीके से फ्रेंड्स सारे Teatime Cakes मेरे बन गए हैं, 25 टूटी फ्रूटी वाले और 25 मेरे चॉकलेट flavour वाले। अब मैं तैयारी कर रही हूँ अपने cupcakes की। तो Teatime Cakes बनाने के बाद मैंने अपने सारे बर्तनों को धोया फ्रेंड्स, 10 मिनट बैठी क्योंकि फास्ट भी था। और फिर से मैंने अपना बड़ा बर्तन लिया और इसके अंदर 4 कप ही प्रीमिक्स में डाल रही हूँ क्योंकि यही मेरा हिसाब चल रहा है, तो इससे मुझे पता लग जाएगा कि भाई 4 कप प्रीमिक्स में कितने कपकेक बन रहे हैं, फिर उस हिसाब से मैं आगे प्रोसेस करूंगी। तो यहाँ 4 कप प्रीमिक्स डाला था, इसीलिए अब साथ ही डाल देंगे 4 टेबलस्पून ऑयल। और अब आप अपनी चॉइस के अनुसार कोई भी flavour जो बनाना चाहते हो कपकेक में वो बना सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर पाइनएप्पल का इमल्शन यूज़ कर रही हूँ, तो कलर और flavour दोनों ही आ गया है। और अब पानी डाल करके इसका भी वैसा ही बैटर बना लेंगे जैसा हमने Teatime Cakes के लिए बनाया था। और ऐसा नहीं है कि कपकेक का या Teatime cake का कोई बैटर अलग बनेगा, कंसिस्टेंसी अलग होगी, बिल्कुल वैसी ही कंसिस्टेंसी में आपको बनाना है। ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए ना बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए। और दूध से मत बनाइएगा फ्रेंड्स, क्योंकि मार्केट वाले प्रीमिक्स पे साफ लिखा होता है कि दूध नहीं डालें, पानी से ही बनाएं, सो that shelf life भी अच्छी आए और जो उनका रिजल्ट है वो भी परफेक्ट आए। ये देखिए बैटर एकदम रेडी हो गया है। थोड़े से टेस्ट के लिए इसके अंदर भी मैं टूटी फ्रूटी डाल देती हूँ।
ये देखिए मेरे पास कलर्ड टूटी फ्रूटी है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो ऊपर से भी डाल सकते हैं, बट अंदर भी डालेंगे ना तो हर एक बाइट में ये टूटी फ्रूटी आएगी तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो बैटर कम्प्लीटली रेडी है। चलिए अब इन्हें बेक करते हैं। तो मैंने यहाँ पर अपनी दोनों ओवन की जो रैक है वो ले ली है, ओवन ट्रे भी, बेकिंग ट्रे भी, और ये जो पेपर के मोल्ड्स आते हैं ना थोड़े से हार्ड गत्ते वाले, वो मैंने लिए हैं कलरफुल, बहुत सारे मार्केट से मंगाए हैं डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के, तो उन्हीं में बेक कर रही हूँ। कोई एक ही कलर नहीं है मेरे पास, सो दैट कलरफुल लगे। तो यहाँ पर बड़ी वाली ट्रे में मेरे पंद्रह ये आ गए हैं, ऐसे ही जो दूसरी वाली रैक है उसमें भी मैं पंद्रह रख रही हूँ। तो एक बार में हमारे थर्टी कप केक्स बन जाएंगे। अब बैटर को डालने के लिए ना मैंने आइसक्रीम का स्कूपर लिया है फ्रेंड्स, और इसमें मैं थ्री फोर्थ तक भरती हूँ उस बैटर को और फिर मैं इन्हें डाल देती हूँ। तो एक ही मेजरमेंट रखूंगी सो दैट सारे कपकेक्स बराबर के बने। ये देखिए पूरा अगर स्कूपर को भरती हूँ ना फ्रेंड्स तो ये जो कपकेक है वो आधे तक भर जाते हैं। हमें वन थर्ड ही भरना है क्योंकि इसके ऊपर आइसिंग और decoration भी होगी, तो इस बात का खास ध्यान रखिएगा। और बैटर डालने के बाद इन्हें अच्छे से टैप जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है बैटर एक साइड में चला जाता है, तो आपको बिल्कुल प्लेन करना होगा। एयर पॉकेट्स, एयर बबल भी निकालने होंगे सो दैट बेकिंग अच्छी हो। और ये सारे मैंने रेडी कर लिए हैं। ओटीजी हमारा गर्म ही है, तो इन दोनों रैक्स को अपने ओटीजी में हम फिट करेंगे। तो आपके 25 लीटर के इस ओटीजी में देखिए 30 कपकेक एक बार में बन जाते हैं और 6 Teatime cake बन जाते हैं। तो अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं ना फ्रेंड्स, तो इसका online purchase link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, फटाफट जाकर क्लिक करके इसे ले आइए, बहुत ही हेल्प होती है इससे। और यहाँ पर मैंने टाइमर 30 मिनट्स पर सेट किया था, टेम्परेचर 180 डिग्री था, और आधे घंटे में देखिए मेरे ये कितने बढ़िया कपकेक्स रेडी हुए हैं। पाइनएप्पल इमल्शन मैंने इसमें डाला था, ये देखिए। और सेम ऐसे ही मैंने और दूसरे flavour के भी बैटर को बनाया है। ये देखिए चार कप प्रीमिक्स डाला है उसी पतीले में, चार टेबल स्पून इसमें ऑयल डाल लेंगे। अब यहाँ पर आप जो भी चॉइस का flavour बनाना चाहें ना वो बना सकते हैं। जैसे अब मैं बना रही हूँ स्ट्रॉबेरी flavour का, तो मेरे पास स्ट्रॉबेरी का इमल्शन है वही डाल रही हूँ, जिससे कलर flavour एक साथ आ जाएगा। और सेम वैसे ही पानी डाल करके इसका भी बनाएंगे स्मूथ सा बैटर। तो थोड़ी सी वैरायटी बनाने की कोशिश मैं कर रही हूँ। और ये लीजिए बैटर हमारा रेडी हो गया है। यहाँ पर भी अगर आप कुछ garnishing डालना चाहें, अगर आपके पास स्ट्रॉबेरी के पीसेज हैं तो वो डाल सकते हैं, बट मेरे पास नहीं है तो मैं डायरेक्ट बैटर को अपने मोल्ड्स में डाल रही हूँ। ये देखिए तीस मैंने फिर से भर लिए हैं, अच्छे से टैप कर लिया है। और अब दूसरी शिफ्ट में हम फिर से थर्टी ये अपने कपकेक को बनाएंगे।
तो फ्रेंड्स मेरी हालत आप देख सकते हो, सुबह से लगी हुई हूँ, बस ब्रेकफास्ट के लिए बीच में गई थी और कपड़े वपड़े धोने गई थी। ये पूरी प्रिपरेशन चल रही है, कुछ बन गए हैं कुछ रहे हैं। अभी ये चॉकलेट का मैंने बैटर एक साथ बना लिया है और यहाँ पर आप मेरे देख सकते हैं सामान कितना फैला हुआ है। के बाद अभी लंच भी बनाना है और ऑलरेडी एक बज गया है, तो मैं सोच रही हूँ पाँच बजे तक ये सारा अपना काम कंप्लीट कर दूँ। ओटीजी में कुछ बेक हो रहे हैं, कुछ अभी का ये जो चॉकलेट वाले हैं, मतलब जो सिंपल वाले flavour के थे वो बन गए cupcakes, और अब चॉकलेट वाले जो हैं ये देखिए इनको डालूंगी। और अभी ना मैंने एक साथ चॉकलेट का बैटर बना लिया है, तो अब मोल्ड निकाल के इनको भरूंगी।
और जैसे फ्रेंड्स मैंने दूसरे फ्लेवर के cupcakes बनाए थे ना, वैसे ही मैंने यहाँ पर दूसरे कलरफुल मोल्ड्स रखे हैं, सेम वैसे ही बैटर बनाया। बट इस बार ना मैंने आठ कप प्रीमिक्स लिया था, आठ टेबल स्पून ऑयल एक साथ लिया और अच्छे से उसे मिक्स कर लिया ताकि बार बार ना बनाना पड़े, क्योंकि बहुत थकान हो रही थी। और यहाँ पर देखिए सारे मैंने मोल्ड जो है भर लिए हैं और इन्हें भी सेम वैसे ही जैसे पहले डाले थे ना वैसे ही बेक कर लिया है। और तीस तीस मिनट में मेरे थर्टी थर्टी देखिए जो ये पेपर के cupcakes हैं वो रेडी हो रहे हैं। cupcakes अभी इन्हें नहीं बोलेंगे, अभी मफिन्स बोलेंगे क्योंकि क्रीम नहीं इनके ऊपर लगी है। और ये लीजिए बारी बारी करके मैंने सारे ये रेडी कर लिए हैं। और जब मेरा ओटीजी का सारा काम हो गया ना फ्रेंड्स, तो मैंने उसे टेबल से हटाया, अच्छे से अपनी टेबल को क्लीन किया सो that जितने भी ज़मीन में मेरे फैले हुए हैं cupcakes बेक कर करके मैं नीचे ही रखती जा रही थी। अब बच्चों को मैंने लगाया कि तुम ऊपर रख दो, बार बार झुकने में मेरी कमर की बैंड बज गई है क्योंकि सुबह से लगी हुई हूँ, थक गई हूँ पूरी तरीके से।
तो फ्रेंड्स आप टाइम देख सकते हैं दो बज के तेईस मिनट हो रहे हैं दोपहर के, और मैंने Teatime Cakes अपने सारे और ये 160 cupcakes बना लिए हैं। मैं कैमरा ऊपर करके दिखा देती हूँ आपको। तो 160 मैंने ये cupcakes बनाए हैं, स्ट्रॉबेरी, पाइनएप्पल और चॉकलेट flavour के मिक्स बनाए हैं। 50 मैंने Teatime Cakes बनाए हैं, जो मैंने आपको दिखा दिए वो अलग रूम में रखे हुए हैं क्योंकि ये टेबल पर यही आ रहे थे। तो अब मैं कंप्लीटली इन्हें ठंडा करूंगी और अभी ढाई बजा है, खाना पीना सबको खिला दिया है, बीच बीच में बहुत थकान हो रही है क्योंकि आज फास्ट भी है, व्रत भी है। तो अब इनको अच्छे से ठंडा करना है मेरा मेन काम। उनको तो मैं ये जो फॉइल आती है उसमें कवर करूंगी, इस वाली में अच्छे से अभी दिखाऊंगी आपको, एक दो आपके सामने रैप करूंगी, बाकी मैं घर में सबसे हेल्प लूंगी। और इनको मैं decoration करूंगी क्रीम के साथ। तो decoration की क्रीम तो या तो रात को होगी, अभी थोड़ा सोचूंगी कि रात को करके, क्योंकि इतना सारा decoration करने के बाद मैं इन्हें फ्रिज में नहीं रख पाऊंगी क्रीम के बाद। तो मॉर्निंग में अगर मैं कर पाई तो इसे मॉर्निंग में करूंगी, सो that ये बनाने के साथ ही जहां पर जाना है वहां चले जाएगा। तो सोच तो रही हूँ मॉर्निंग में ही इसको डेकोरेट करूं और Teatime Cakes की फॉइल अभी कवर करती हूँ। तो इस तरीके से फ्रेंड्स, और आपको एक चीज और दिखा देती हूँ, जो मेरा पांच केजी का जो प्रीमिक्स का पैकेट था वो वो पूरा खाली हो गया है, पूरा लग गया है Teatime Cakes और cupcakes को बनाने में। और चॉकलेट flavour के मेरे पास चार, एक, दो, तीन और ये चार, इसमें थोड़ा सा था बस, मतलब पहले का, अदरवाइज पूरा तीन पैकेट और चौथे का आधा पैकेट, तो साढ़े तीन पैकेट मेरा चॉकलेट flavour प्रीमिक्स और पूरा जो मेरा पांच केजी का पैकेट था वनीला प्रीमिक्स लगा है पचास Teatime Cakes बनाने में ढाई सौ ग्राम वाले और 160 cupcakes को बनाने में। तो अब इससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि अगर आपको ऐसे ही कोई बल्क के ऑर्डर आते हो तो आपको कितना प्रीमिक्स किस हिसाब से लगाना है, ठीक है।
तो बनने के बाद मैंने इन्हें अच्छे से ठंडा किया फ्रेंड्स, लंच वगैरह हो गया, तब मैंने लिए एक एक ये मोल्ड। और अब मैं आपको बताती हूँ मैंने कैसे पैक करूंगी। तो जो एक किचन की क्लिंग रैप आती है ना, उसका एक पीस आपको कट करना है और मोल्ड को उल्टा करके रखना है और फिर इस तरीके से पैक करना है। जितने भी ये इसकी एजेस हैं वो नीचे की तरफ आए तो अच्छा है। ये देखिए कुछ ऐसे, और ऐसे ही मैं दूसरे flavour वाले मोल्ड में भी क्लिंग रैप लगा लूंगी। और मेरे ये जितने भी पचास Teatime Cakes हैं फ्रेंड्स, उनको देख के मेरी हालत ख़राब हो रही है। तो इसके लिए मैंने थोड़ी सी रिक्वेस्ट अपने हस्बैंड को की और वो स्टार्ट हो गए इनको करना ऑफिस से आकर के। तो ऐसे कामों में अगर फैमिली भी थोड़ा सपोर्ट करे तो उसमें क्या बात है। तो उनको दिखा कि सुबह से लगी हुई है, इसका व्रत भी है, तो उन्होंने मेरी काफ़ी हेल्प कर दी। और एक से डेढ़ घंटे के अंदर ये देखिए सारे मोल्ड्स में क्लिंग रैप लगा दी है। बहुत अच्छे से ये काम करते हैं फ्रेंड्स। देखिए इतनी फिनिशिंग मैं नहीं दे पाती जितनी इन्होंने की है। और सारे मोल्ड्स को मैंने देखिए अपने बाहर वाले रूम में अच्छे से फैला दिया है। और जो cupcakes थे ना फ्रेंड्स, उनको मैंने सेंटर टेबल पर रख करके इस तरीके से अरेंज किया है। और ये काम भी मेरी हेल्प में मेरे बच्चों ने की। और अब मैं एक साफ से दुपट्टे से इन्हें ढक दूंगी। और अब क्योंकि रात हो गई है, decoration सुबह ही होगी, क्योंकि ये कल दोपहर के दो बजे जाने हैं। तो अच्छे से मैंने इन्हें ऐसे ही छोड़ दिया है, अभी कुछ भी इनको खराबी नहीं होगी, कोई इन्हें फ्रिज नहीं चाहिए। और अब मैं जाऊंगी सोने।
तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने अपने सारे Teatime Cakes को अच्छे से क्लिंग रैप में कवर कर लिया है। थोड़ी सी हेल्प हस्बैंड की भी ली। cupcakes को मैंने ऐसे ही अपने रूम टेम्परेचर पर रखा है, दुपट्टे से ढक दिया है साफ से। और मॉर्निंग में मैं इसकी decoration करूंगी, क्योंकि ये सारा जो सामान है वो दोपहर दो से ढाई बजे जाने वाला है। तो अभी decoration करने का कोई फायदा नहीं, मैं आराम से मॉर्निंग में कर सकती हूँ। और इसके आगे की प्रोसेस फ्रेंड्स कि मैंने कैसे ये डिलीवर किए, पैक किए, कैसे सेल किए, कितने रेट में किए, वो सारा मैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि ये वीडियो बहुत लेंदी ना हो जाए। और अब मैं भी बहुत टायर्ड हो गई हूँ, व्रत था तो जैसे ही खाना खाया ना, व्रत खोला तो बहुत मतलब मन कर रहा है कि अब लेट जाऊं। तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। और वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी SUBSCRIBE करके साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे की प्रोसेस को देखने के लिए। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.